करेंसी प्रिमर्केट एनलेसिस पे आप सभी कास्वा आगे थे आज है आपका 25 जनुवरी 2024 थर्जडे एंड आयमीर होस्ट आशिश बर्वा डॉलर इंडेट्स अभी है आपका 103.34 तल के दिन में यूरो प्यमाई UK PMI line आप था जहां पे better than expected data आया उसके बाद ये डॉलर इंडेक्स जो थोड़ा सॉफ हो चुका था तूर्स 82.85 बट ये जो trend line है इस trend line के नीचे sustain कर नहीं पाया बदिरिंगा यूस market bounce back and closed higher at 103.25 अभी डॉलर इंडेक्स को सफ्ट होने के लिए हमें और इंतेजार करना है और इंतेजार करना है प्राइस एक्षिन वाइस नेगेटिव सिगनेल्स हमें देखना है जो यहां पे एस अफ नावडा देली प्राइस प्राइस सेक्षिन है उसमें यह trend line के नीचे strong close देना है and follow through देना है उसके पाथ dollar rupee sideways consolidation में 83.1314 levels में है तो आपका और भी range नेरो हो चुका है 83.10 and 83.20 के पीच में sideways consolidate कर रहे हैं and nothing can be done we need to wait for momentum and volatility in dollar rupee GBP dollar GBP dollar कल के दिन में एक bounce back देखा गया था it rated high of 1.2775 after the data release but during the US market couldn't retain the highs gained by European market during the European markets and finally closed at 1.2725 currently at 1.2710 यहां पी जो देखने वाला चीज वह है बार बार वही बता रहा हो यहां पर आपका एक 1.2820-1.2840 का एक आपर साइड में resistance है and 1.2600 नीचे के साइड में support है जब तक price इस दो range के अंदर में रहेगा price consolidate होने का higher probabilities है इसके अंदर में consolidate होगा लेकिन choppy and volatile behavior जब तक either side breakout नहीं करते तब तक अपका momentum वुरासा missing रहेगा on the higher side and नीचे के तरफ 104.7080 on the lower side इसके बीच में अटके हुए है and वहीं पे आपका sideways choppy volatile behaviors कर रहे हैं euro dollar, euro dollar कलके दिन में during the European market जब data release आया था euro PMI data उसके बाद euro traded higher 10932 but during the US market it could not retain the gains that it had made after the PMI data and finally close lower at 1.088 for currently at 1.0875 so यहां पे जो देखने वाला चीज है आपका नीचे के तरफ support है 1.074060 इसके लिए में price sections strong momentum वाला price sections नहीं देख रहे यहां पे एक box range बनाया हुआ है जब तक यहां पे एक box range बनाया हुआ है जब तक box range के बाहर नहीं जाते है price तब तक हमें इंतिजार करना पड़ेगा जब तक हमें confirmations का ज़रू रहे था dollar yen dollar yen कल के दिन में एक अचागा सा selling देखा गया था from an high of 1.148.38 it traded low of 146.65 लेकिन again close higher at 147.48 so यहां पे हमारा एक important यह point था 23rd january का low इसके low के नीचे sustain कर नहीं पाया नीचे तो गया लेकिन नीचे के level यह sustain यह bounce back करके so हमें यह जो trend line support है trend line support के अभी थोड़ा सा change हो चुका है अभी now the trend line support is like this so जब तक इस trend line support के नीचे close नहीं दे देते हैं तक हमें इंतेजार करना पड़ेगा basically price action की हिसाब से जितना भी करें से पहर समने यह जिए अपका यह जो है अपका जे पी वाई आए ने जे पी वाई आए ने बाइंग के लिए opportunities हमें चाहिए अभी हमें एक number मिला है कल का जो हाई है कल का हाई के ऊपर हमें अगर क्लोज दे देते हैं तो हमें एक अच्छागा सा बाइंग ऑपर्चनिटी मिल सेटे है डॉलर केंडी डॉलर केंडी में कल एक अच्छागा सा बांस बें किया from an intraday low of 1.3430 यह ट्रेटर है 155.1.3528 and closed almost there at the higher end at 1.3522 currently उसी लेवल ट्रेटर केंडी ट्रेट कर रहे हैं अभी जो देखने वाला चीज है RSI daily RSI at 60 resistance जब तक इसको 60 के ऊपर strong close नहीं दे देते है तब तक आपका अप्वार्ड आप मूफ अप्वार्ड जो ट्रॉस्टे नहीं जो ट्रॉस्ट में टेक डॉलर केंडी ट्वर्स 1.367.3620 इसमें थोरा सा मिसिंग है और सी डॉलर और सी डॉलर आपका करेंट्ली एट 1.6570 यहां पी एक आपका इस जोन से बाहर आना परेगा और ऑल्सो फॉर वाइंग ऑपोर्चुनिटी से एक डबली पैटन का जरूरत है जिसके कारण यहां पर एक लाइन है इस लाइन के ऊपर क्लोज देना है कल के दिन में ऑल्दो इस लाइन को ऊपर के तरफ छू के आ चुका है जिस टूच किया इस लेवल के ऊपर क्लोज देने का देन अनली दिन हमें एक डबली पैटन में लगा इन सच एक बुलिश बिल्डप के लिए हम इंते जा रहे हैं डॉलर सी एन इच करेंटले 7.15 25 यह कल अपका क्या बलते हैं चाइन का इंक कुछ रेट कट आया है मिन सप्लाइं मनी तुदा सिस्टेम इसके कारन अपका सब्सक्राइब करेंटले 7.15 25 यहां पर इसके काफी मेशर्स ला रहे हैं तु इसके हमारा कहना है कोई पेशंट अगर आई स्यू में है आई स्यू में डॉक्टर्स ओई ट्राइड डिफरेंट टैप्स अफ मेडिकेशन वेदर टी सी डपेशंट इस रिवाइडिग अना सिमिलरी चाइनीज एकोनोमी इतने सारे शीरीज ऑफ एकोनोमिक बुस्ट एकोनोमिक मेजर्स के बाद क्या यह चाइनीज एकोनोमी प्रेंड हम देख रहे हैं लेकिर अवरल हमें लॉंगार पीरेट में देखने हैं क्या ओल इस मेजर्स आर मिस्ट वैदर पीवेसिका जो इंटेंशन है विए उसके लिए हमें थोड़ा टाइम देना पड़ेगा ब्रेंट कूड अभी है आपका 80.50 वही है ब्रेंट कूड म इस रेंज के अंदर में चॉपी वालेटल भी हीवेस का हमाई एक्सपेक्टेशन जब तक इस रेंज के बाहर नहीं निकलते हैं अभी इस बेजियुली ट्राइं कूड हीड सीलिंग हमें देखना है इस सीलिंग को हीड करने के बाद क्या इस रेजिस्टेंस को करता है या नीचे के तरफ आते है या रेस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर के तरफ जाते तो फोर पॉइंट टूफाइट से प्रेजिस्टेंस नेवल है यहां पर हमें एक प्राइस सेक्टेंस मिला है यह जो आपका ग्रीन केंडल है डेटेट 23rd जनर इसके लो के नीचे अगर ग्राइस क्लोज देते हैं प्राइस आने वाले दिनों में हमें एक एम पैटर्ण मिलागा जिसके कारण एक सेलिंग हम एक्सपेक्ट कर से तो इस टेंट अगर च्लिंग देखना है तो इसके मीचे चोटा सेलिंग यूज नहीं च्टा सेलिंग बोले ते इसके लोग के के तरफ यूएस ट्रेजरी यहां पर भी कल एक अच्छा का सा हमार पैटर्ण बनाया हुआ है यह हमार पैटर्ण प्राइस बिजस्टेंस अ लोग एंड एंड जो जिसके कारण यहां पर एक बूलिशनेस दीखे रहा है उपर इमीडिएटली हमारा जो रिजिस्टेंस एक 9.50 सो दोनोर तरफ मोपन का एक्सपेक्टेशन से प्राइस सेक्षिंटेंस सिर्फ यहां पर क्या है एक मिंस अगर इसके इस लेवल 4.46 के उपर अगर प्रोस देते हैं आने वाले दिनों में तो एक अपवर्ड मुमेंटम हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं सो कर इस प्रीमार के जाने वेकले इतना अश्रिप्राइब अपर सकता है एक प्रीपेसेंटेशन अपको एक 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 अधा हो गाई जाए खिए को में दिनों में नहीं एक जाए थीडिए